जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MANISH Bhai study YouTube channel पर। दोस्तों, अगर आप UP Police constable 60,244 पदों का अगर आपने यहाँ पे री एग्जाम दिया है तो आप सभी के लिए यहाँ पे सबसे बड़ी खुशखबरी यह निकल के आ रही है कि आज के इस वीडियो में आपको ये जानकारी मिलेगी कि आखिर एसएससी जीडी कांस्टेबल भर्ती भी चल रही है साथ में, और यहाँ पे UP Police constable का रिजल्ट भी जारी होने वाला है। अब ये इसके समकक्ष अगर देखा जाए तो क्या UP Police constable में कट ऑफ कम देखने को मिलेगा? ये बहुत ही बड़ा मैटर करता है, क्योंकि एसएससी जीडी में यहाँ पे कितनी vacancy है? छियालीस हज़ार, ठीक है, और वहीं UP Police में कितनी vacancy है? साठ हज़ार। तो ये कहीं ना कहीं आपको इस पर असर डालेगा और UP Police constable की कट ऑफ जो है आप सभी को कम देखने को मिलने वाला है। अब कितना नंबर पाने वाला है अभ्यर्थी को अभी यहाँ पे फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी, क्योंकि फिजिकल का जो तैयारी है वो भर्ती बोर्ड यहाँ पे कर रहा है और पूरी तरीके से, क्योंकि जैसे रिजल्ट यहाँ पे जारी होगा उसी के दस से बारह दिन बाद आप सभी के फिजिकल भी यहाँ पे शुरू हो सकते हैं। तो मैं आप सभी से एक ही बात कहना चाहता हूँ कि अगर आपके भी इतने मार्क्स बन रहे हैं तो आज से ही आप सभी अपने फिजिकल की तैयारी को यहाँ पे शुरू कर दीजिए। अभी कितने मार्क्स बन रहे हैं, रिजल्ट कब से डाउनलोड होगा, ये सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। अगर आप भी साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों के लिए आवेदन कर लिए, कर दिया है और आपने इसका एग्जाम भी दिया है तो आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और बाकी की जानकारी मैं आपको प्रोवाइड करा देता हूं, ठीक है। यहाँ पर आप ऑप्शन दे सकते हैं, यहाँ पर रिजल्ट का ऑप्शन दिया भी गया है, ठीक है। आगे आने वाले समय में आपका जो रिजल्ट जारी होगा आपको इसी में रिजल्ट भी देखने को मिल सकता है। साठ हज़ार दो सौ चौवालीस बच्चे, करीब यहाँ पे ढाई गुना बच्चे पास किए जाते हैं फिजिकल के लिए, मतलब लाखों में बच्चे यहाँ पे क्वालिफाई होने वाले हैं फिजिकल के लिए। आपको पता है आपका एग्जाम जो हुआ था टोटल यहाँ पे तीन सौ मार्क्स का हुआ था और आपके जो क्वेश्चन आए थे वो आए थे एक सौ पचास, मतलब एक क्वेश्चन का आपको यहाँ पे दो नंबर दिया गया था। अगर हम यहाँ पे क्वेश्चन की बात करते हैं, नंबर को भी हम काट देते हैं। अगर आपका एक सौ पचास क्वेश्चन में से अगर आपने एक सौ पचास क्वेश्चन में से अगर आपने यहाँ पे हंड्रेड क्वेश्चन प्लस कर दिया है, कितना कर दिया है, हंड्रेड क्वेश्चन अगर आपने प्लस किया है तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हो, लेकिन क्लियर सेफ नहीं मान सकते, ठीक है। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन में किसको कितना नंबर मिलेगा इसकी जानकारी अभी किसी को नहीं है। और यूपी में होता क्या है कि नॉर्मलाइजेशन के बहुत कम नंबर मिलते हैं, लेकिन इस बार UP Police constable साठ हज़ार दो सौ चौवालीस वाले पदों में आप सभी को नॉर्मलाइजेशन का अच्छा खासा मार्क्स देखने को मिल सकता है, क्योंकि आपका जो पेपर था यहाँ पे टोटल पाँच दिन आप सभी का पेपर हुआ था और एक दिन में दो शिफ्ट था, इसलिए यहाँ पे टोटल दस शिफ्टों में आपके एग्जाम जो है वो कंप्लीट करवाए गए हैं। तो कोई ना कोई शिफ्ट का पेपर यहाँ पे बहुत हार्ड रहा होगा, किसी न किसी शिफ्ट का पेपर यहाँ पे बहुत ईजी रहा होगा। बहुत सारे बच्चों का कहना है जो यहाँ पे तीस तारीख को जो फर्स्ट शिफ्ट के पेपर था वो यहाँ पे काफ़ी हार्ड पेपर आया था, ये जानकारी मिल रही है, ठीक है। तो लेकिन कहीं ना कहीं देखा जाए अगर आपने तीस को एग्जाम दिया था, अगर पेपर आपका हार्ड था तो आप सबको यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन का जो है वो अच्छा खासा फायदा आपको देखने को मिल जाएगा और कहीं ना कहीं नॉर्मलाइजेशन की मदद से ही आपका सिलेक्शन भी हो रहा होता है। एस एस सी जी डी में तो ऐसा बहुत बार देखने को मिला है और UP Police constable में भी ये चीज़ें देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि अभी यहाँ पे एक लेटेस्ट अपडेट निकल के यह आई हुई थी कि अक्टूबर के महीने में UP Police constable के एग्जाम यहाँ पे, मतलब जो एग्जाम आपने दिया है उसका रिजल्ट जो है अक्टूबर के लास्ट तक यहाँ पे जारी होने वाला है। अभी आप सभी जानते हैं यहाँ पे अक्टूबर का करीब लास्ट ही चल रहा है, पंद्रह तारीख बीत चुका है। अभी अगर बात की जाए तो अक्टूबर का यहाँ पे सत्रह तारीख है, ठीक है। अगर सत्रह तारीख है तो आप आपका यहाँ पे रिजल्ट कब जारी होगा, तो मैं आप सभी को जानकारी बता दूँ अभी UP Police Constable के रिजल्ट को लेकर कोई अपडेट नहीं है, लेकिन इस महीने ये अपडेट है आपका जो रिजल्ट है वो यहाँ पे इस महीने जो है वो यहाँ पे जारी होने वाला है। अगर आप अक्टूबर का महीना आप सबके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, चाहे अक्टूबर के लास्ट वीक में ही क्यों ना आपका रिजल्ट जारी हो, लेकिन UP Police Constable का जो रिजल्ट है वो आप सभी को अक्टूबर लास्ट तक देखने को मिलेगा और एक आपको फिजिकल में ज़्यादा मौका नहीं मिलेगा। फिर आप सोचो कि मैं रिजल्ट में पास हो जाऊँ फिर फिजिकल तैयारी करूँ, क्योंकि जो भर्ती बोर्ड है वो पूरी तरीके से यहाँ पे तैयार है। जैसे यहाँ पे रिजल्ट जारी कर देगा उसके बाद आप सभी का यहाँ पे फिजिकल भी शुरू हो जाएगा। तो फिजिकल में की तैयारी करने का समय नहीं है, क्योंकि आपका रनिंग जो होने वाला है वो 4.8 किलोमीटर की आपकी रनिंग होने वाली है, यानी अड़तालीस सौ मीटर आपका रनिंग होगा और आपको यहाँ पे 25 मिनट का पूरा समय यहाँ पे मिलने वाला है। तो आप रनिंग की तैयारी जो है अभी शुरू कर दीजिए, नहीं तो आप सभी यहाँ पर रनिंग में फेल हो जाएंगे। और आपका 168 सेंटीमीटर यहाँ पे हाइट मांगी जाती है UP Police Constable के लिए। अब यहाँ पे सबसे बड़ा मुद्दा क्या उठता है कि साठ हज़ार vacancy थी, जिसमें से चौबीस हज़ार vacancy जो थी वो यहाँ पे जनरल की थी। किसकी थी? जनरल की vacancy जो थी वो यहाँ पे चौबीस हज़ार थी। अगर चौबीस हज़ार vacancy यहाँ पे जनरल की थी और जनरल की vacancy में ही अदर स्टेट बच्चे, जो अदर स्टेट से आते बच्चे, वो भी जनरल की vacancy में ही फाइट करेंगे, चाहे एससी हो चाहे एसटी हो चाहे ओबीसी हो। तो चौबीस हज़ार vacancy, ठीक है, और प्लस में अदर स्टेट वाले बच्चे भी इसी में फाइट करेंगे, तो कहीं ना कहीं देखा जाए जनरल का जो कट ऑफ होगा वो आपको यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा देखने को मिल सकता है। लेकिन हम इतना कह सकते हैं, अगर आपने 105 तक सही कर दिया है या फिर आपने 110 कर दिया है, क्वेश्चन में बात कर रहा हूँ, ठीक है, अगर आप जनरल से बिलोंग करते हैं, आप सभी ने अगर 105 भी सही कर दिया है और आप सभी को अगर नॉर्मलाइजेशन में ठीक ठाक नंबर मिल गए तो आपको भी यहाँ पे दौड़ के लिए बुलाया जा सकता है। तो मैं आप सबसे इतना कहना चाहता हूँ, आप सभी अपनी तैयारी में लग जाइए। अगर आप भी UP Police Constable result का इंतजार कर रहे हैं, फटाफट आप सभी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। जैसे ही आप सभी का रिजल्ट जारी होता है, सबसे पहले आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर रिजल्ट प्रोवाइड किया जाएगा। उसके बाद आप सभी को यूट्यूब चैनल पर वीडियो बनाकर स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाया जाएगा कैसे आप सभी अपना रिजल्ट यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। और रिजल्ट की यहाँ पे कोई डेट नहीं है, अक्टूबर में ही आप सबका रिजल्ट यहाँ पे जारी होने वाले हैं और पूरी संभावना है कि अक्टूबर में आपका रिजल्ट जो है वो यहाँ पे जारी हो जाए, क्योंकि तैयारी पूरी तरीके से कंप्लीट लगभग कर ली गई है, क्योंकि इकतीस अगस्त को लास्ट एग्जाम हुआ था और पूरा सितंबर यहाँ पे निकल चुका है, अक्टूबर यहाँ पे लग चुका है। तो समय बहुत था रिजल्ट जारी करने को लेकर और रिजल्ट आप सभी का कभी भी किसी भी वक्त यहाँ पे जारी हो सकता है। जैसे भी कोई अपडेट आएगी मैं आप सबके लिए वीडियो बनाकर जानकारी जरूर दूंगा, तैयार रहिएगा। बाकी जो कुछ होगा आपको MANISH Bhai Study YouTube channel के माध्यम से दी जाएगी जानकारी। अगर आपके हंड्रेड प्लस मार्क्स बन रहे हैं तो आप अपने दौड़ की तैयारी जो है वो आज से ही शुरू कर दीजिए, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में हो सकता है आप सभी को यहाँ पे दस नंबर मिल जाए, हो सकता है आपको बीस नंबर भी यहाँ पे मिल सकते हैं। अगर आपको नॉर्मलाइजेशन में बीस नंबर मिल गए तो आप सभी का यहाँ पे सौ का हो गया दो सौ और आपका दो सौ बीस नंबर यहाँ पे आसानी से जाके खड़े हो जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ, आप अपने अगर सौ मार्क्स अगर आप प्लस लेकर आ रहे हैं किसी भी कैटेगरी से क्यों ना रहने वाले हो, तो आप सभी अपने फिजिकल की तैयारी को यहाँ पे शुरू जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नई भर्ती और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।